हेलो दोस्तों, मैंने नया तरीका का एक गंधक बनाया है। तो इसको थोड़ा पहले गंधक का देख लीजिए, ये किस तरीका का है। ये देखिए, ये गंधक का तेल है, इसको मैंने पूरा सुखाया नहीं है। तो ये ये आपका अलग सिस्टम का मैंने बनाया है। तो मैंने आपका कास्टिक का साथ में भी बना के देखा है, वो भी इतना खास काम नहीं करता है। उसका बाद मैंने चूना का साथ में भी बनाया था, वो भी खास काम नहीं किया। मीठा सोडा का साथ में भी बनाया, वो भी काम नहीं किया। उसका बाद जो कास्टिक पत्री होता है उसका साथ भी बनाया। हर तरीका को मैंने इस्तेमाल करके देख लिया, किसी से भी इतना खास रिज़ल्ट मिलता नहीं है। तो मैंने इस बार कुछ अलग किया है, अलग करके मैंने अलग तरीका का गंधक बनाया है। ये गंधक आपका थोड़ा देर बाद बाद रंग बदलता है, इस तरह का गंधक है। ये तो इतना था, ये आपका सौ ग्राम जैसा था, इसको मैंने सुखा लिया। तो देखिए इस तरह का हुआ है। तो ये जब पहला बार जब बनाया तो ये आपका पीला रंग में था। उसका बाद उसका बाद जब इसको आग में चढ़ा दिया, आग में चढ़ा के जब इसको सुखाना शुरू किया तो ये पीला से हरा रंग में आ गया। तो अब हरा रंग होते रहा। उसका बाद फिर मैंने सुखाते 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 और थोड़ा कमती कर दिया, तो हरा से ये काला रंग में आ गया। काला रंग में आने का बाद में फिर भी सुखाया, पूरा सुखाया नहीं है, पूरा सुखाएगा तो मेरा ख्याल से शायद सफ़ेद होगा क्या। तो मैंने थोड़ा तांबा का प्लेट में भी टेस्ट किया, आगे मैं उसको भी दिखाऊंगा। तो तांबा का प्लेट में भी मैंने टेस्ट किया था, तो तो तांबा का प्लेट में सफ़ेद रंग का बैठता है। और इसका अभी का हालत देखिए किस तरह का है, ये देखिए किस तरह का है। ये आपका काला भी नहीं है, हरा भी नहीं है, इस तरह का है, सफ़ेद सफ़ेद टाइप का है, ये देख लीजिए। लेकिन ये काम किया है थोड़ा बहुत। तो ये आपका कुदरती तौर से मैंने किया है, इसमें कोई केमिकल सेमिकल कुछ भी मैंने ऐड नहीं किया। ये सिंपल तरीका से मैंने गंधक का तेल निकाला है, नेचुरली जो होता है उसी तरह का मैंने बनाने का कोशिश किया है। तो ये मैंने क्या किया था, तांबा का प्लेट में मैंने तार बांधा था इधर, ये देखिए ये तार का दागी होगा। तो इधर मैंने तार बांध के जब इसको उबाल रहा था तो इसमें डिप किया, दो बार या तीन बार मैंने स्लिप डिप किया और उठ निकाल लिया। तो ये देखिए तांबा का प्लेट का कलर को देखिए, ये तो दागी है, ये तो तांबा, ये तार बना था, इस, इसलिए इस तरफ ये काला दाग बैठ गया। ये देखिए, और ये देखिए इस तरह का हुआ है। और इसको मैंने तांबा का प्लेट में भी टेस्ट किया है, इसको भी देखिए ये ये जो जगह है, ये जगह में मैंने ये वहाँ से थोड़ा वो जो पानी को नहीं, वो जो आपका गाद जैसा दिखाई दे रहा है, वो गाद को थोड़ा इसमें डाल के मैंने इसको आग में चूल्हा में बैठा दिया था। तो देखिए ये इस तरह का हुआ है। उसके बाद मैंने इसको सीरीज़ पेपर से रगड़ लिया। ये जो पेपर होता है ये इसी से मैंने रगड़ के साफ़ किया। तो देखिए ये इस तरह का हुआ है, ये देखिए। तो मेरा कोशिश है ये बेहतरीन रंग आना है, कोई केमिकल यूज़ नहीं करके, बिना केमिकल का इस्तेमाल किए ऐसा कलर आना चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत तरीका का कोशिश करके देख चुका हूँ, किसी से भी सक्सेस तो मिला नहीं है। नेचुरली जो कुदरती तौर से होता है उसी का ऊपर मैं थोड़ा ध्यान दे रहा हूँ कि वो एक सिस्टम था। आपको पहले मैंने पायराइट स्टोन दिखाया था, आपको मैंने पायराइट स्टोन दिखाया जा दिखाया था, जो फिर दिखा देता हूँ। ये जो पायराइट स्टोन है स्टोन है ये आयरन आयरन पायराइट है। इसका मैंने वीडियो भी डाला था। ये आयरन पायराइट है, इसमें लोहा और गंधक, एक हिस्सा लोहा, दो हिस्सा गंधक। तो ये देखिए गंधक कुदरती तौर से इसमें कलर दिया हुआ है। तो इसी को मैं ध्यान में रख के मैं किया है, तो करके तो ऐसा मेरा गंधक बना है जो इस तरह का है, काला काला है, हरा है, दिखाई देता है इसमें। और इसको गरम कर प्लेट में डाल के करने से आपका सफ़ेद हो जाता है। ये मैंने टेस्ट भी किया है और हमको नाइट्रिक पास करने का भी ज़रूरी नहीं है, इसलिए मैंने इसको बहुत अलग सिस्टम से किया है। तो गंधक से तो नाइट्रिक पास हो जाता है, लेकिन मेरा जो गंधक है वो नाइट्रिक पास नहीं होगा, क्योंकि इसलिए मैंने कलर के लिए किया है इसको, क्योंकि गंधक को मैंने पूरा उड़ा ही दिया, कुछ भी नहीं रखा मैंने। और ये तांबा का प्लेट को ना जलाता है ना काला करता है, कुछ भी नहीं करता है। जहाँ मैं बैठेगा वही जगह स्लिप थोड़ा इस ये जो गंधक है ये सफ़ेद टाइप का बटा रहता है, उसका बाद इसको साफ़ कर देने से इस तरह का होता है। तो मैंने कोशिश किया है बहुत तरीका का, तो किसी से भी तो सफलता मिला नहीं है। तो आज मैंने नया सिस्टम को थोड़ा ही बनाया है, देखिए मैंने ज़्यादा बनाया नहीं है, थोड़ा बनाया है। अगर काम करता है तो और भी ज़्यादा मैं बना सकूँगा और ज़्यादा बना लूँगा। और मैं नाइट्रिक पास का जो बोल रहा था, नाइट्रिक पास का तो ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मेरे पास नाइट्रिक पास मेटल मौजूद है। मैंने जो लोहा का मेटल बनाया था वो भी नाइट्रिक पास था, फिर आपका वर्किया का मेटल भी नाइट्रिक पास था, फिर आपका पारा जो बनाया था वो तो नाइट्रिक पास नहीं था। तो मेरे पास दो तीन मेटल बनाया हुआ मौजूद है, इसलिए हमको नाइट्रिक पास करने का ज़रूरत नहीं है। और गंधक गंधक से ऐसा भी नाइट्रिक पास होता नहीं है। गंधक से पहला बार करेगा तो नाइट्रिक पास होता है, आपका रेता भी बटेगा, सुंदर नाइट्रिक पास होगा। उसको फिर चरक दीजिए, चरक देने के बाद दूसरा बार करिए, फिर दूसरा बार भी थोड़ा बहुत रेता बचता है, फिर तीसरा बार उसको रेता को फिर जमा करके उसको पिघलाइए, देखिए कुछ भी नहीं होगा। इसलिए गंधक से नाइट्रिक पास करना काम नहीं है, वो एक बार दो बार के लिए होता है, परमानेंट आपका नाइट्रिक पास नहीं होता है, इसलिए गंधक से काम नहीं है। इसलिए मैं इतना गंधक को नाइट्रिक पास करने का ध्यान भी नहीं दिया, मैं इसलिए गंधक को रंग के लिए मैंने कोशिश किया है। ये देख लीजिए, दोबारा से देख लीजिए, ये इस तरह का बना है। अगर काम करेगा तो मैं इसको दोबारा से और भी बनाऊंगा। ये देखिए, तो मेरा सोच है ये कुदरती तौर से जो बनता है, अभी थोड़ा पहले जो मैंने पायरेट स्टोन दिखाया था, कुदरती तौर से जो बनता है वो कैसे बनता है, और ज़मीन का अंदर में जो ज्वालामुखी होता है वो उबालते रहता है, उबालने के बाद उसका जो गैस निकलता है वो गैस ऊपर में जाके, ऊपर में जितना भी मेटल होगा कुछ भी होगा उसी में जाके जज़ब होके तब जाके ये जो मैंने थोड़ा पहले पायरेट स्टोन दिखाया था तो वो सब में जाके दाखिल हो जाता है, तब जाके ऐसा कलर आता है। ये ये जो सामने में रखा हुआ है पायरेट स्टोन, उसी तरह का, का मैंने प्रोसेस किया है, कोशिश किया है। तो अभी देखता हूँ आगे क्या होता है। और तो ये क्या सिस्टम से मैंने बनाया था, तो मैंने गंधक को जला दिया, जलाने के बाद उसका जो धुआं निकलता है वो धुआं को मैंने इकट्ठा किया है। मैंने कुछ कुछ महीना पहले और एक वीडियो दिया था, तो उसमें मैंने एक कटोरी से एक जुगाड़ बनाया था, तो उससे तो धुआं मैंने इकट्ठा करने नहीं सका, उसका धुआं इकट्ठा ही नहीं हुआ। मैंने बहुत कोशिश किया था गंधक को जला के उसका धुआं इकट्ठा करने के लिए, वो उससे धुआं इकट्ठा हुआ नहीं है। तो ये मैं कुछ अलग दिमाग लगा के मैंने गंधक का धुआं को इस्तेमाल इकट्ठा किया है। ये जो रखा हुआ है ये गंधक नहीं है, ये गंधक को जला के, गंधक को देखिए आप लोग जब जलाएगा उसका जो धुआं निकलता है और धुआं को मैंने इकट्ठा किया है। ये गंधक का धुआं है और कुछ चीज़ नहीं है, ये प्योर गंधक डाल के नहीं है, ये अलग सिस्टम से मैंने किया है। गंधक को रख के उसको जला दिया, जलाने का उसका जो धुआं निकलता है वो धुआं को मैंने जमा कर लिया, जमा करके मैंने इसमें इकट्ठा कर लिया। इकट्ठा करने के बाद इस तरह का हुआ है। तो इस बार तो हमको लगता है कि कुछ ना कुछ तो ज़रूर हो सकता है, पता नहीं ऊपर वाला का क्या वो होगा, इच्छा होगा। इसलिए हम लोग का काम है कोशिश करते रहो, कब क्या सक्सेस होगा पता नहीं, करते रहो। तो मैं कर रहा हूँ। और आप लोग को जो बताया था जो सिस्टम बर्तन वाला, उसको मत करिए, कोई भी अगर वो वीडियो को देखता है उसको मत करिए। वो बर्तन वाला से अगर आपके पास अलग सिस्टम है, वो बर्तन वाला से जो धुआं तो निकलता है उससे, लेकिन उसका आप इकट्ठा नहीं कर सकता है। धुआं तो निकलता है और धुआं को आप जमा नहीं कर सकता है, वो फिर उड़ ही जाता है और धुआं धुआं जमा नहीं होता है। तो मैंने जो सिस्टम से किया है इसमें जितना भी धुआं निकलेगा और सब धुआं जमा होता है। तो ये तो मैंने इसलिए अभी गंधक का ऊपर टेस्ट किया है।
अभी आपका जो जिस्ता है, जो जिंक मेटल है, जिंक को भी मैं यही सिस्टम से करके देखूँगा। ये सिस्टम जो मैंने गंधक का साथ में किया है, तो जिंक को भी जला के उसका भी धुआं को मैं यही सिस्टम से करके देखूँगा। जिंक का धुआं भी अगर इस तरह इस तरह का अगर बच जाता है तब तो हो गया और काम, तब तो ज़्यादा मेहनत करने का ज़रूरी नहीं है, बढ़िया मज़ेदार काम हो जाएगा। तो देखिए मैं तो लगा हुआ हूँ, आप लोग भी थोड़ा बहुत अपना experiment करते रहिए और मैं कुछ भी अगर नया हमको पता चलता है तो मैं आप लोग को बताऊंगा। तो मेरा चैनल में अगर कोई नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो इतना ही है, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।